बात यहाँ है, OBC को जिस तरीके से राहूल गांदी के नाम पर पर प्रचारित किया जा रहा है, ये डिफिमेंटरी है OBC को एक धूलक की तरह इधर से बजाद हो जाए रहा है, ये पूरी तरह से भ्रम्य है इस बार धूलक तो तुमारी बनाई जाएगी, और हम बजाने का कम पिछड़े बर के लोग करेंगे प्रधान मंत्री अगर पिछड़े बर के होते, तो मंडल कमीशन की बात करते, वो जाकास संसस की बात करते, दलित पिछड़ों की बात करते ऐसे प्रदान मंत्री का OBC महासभा, OBC के तमाम संगटन हमें उसके खलाब जाएंगे एक सबसे बड़ी बात है कि All India Label पे एक बहुत बड़ा कारिकम हो रहा है जिसमें Chief Minister Tamil Nadu ने एक initiative लिया है जिसमें तेजश्वी आदव है, जो उकमक मंत्री है, आकले स्यादोजी है, राहिस्तान के CEM ये काफी सारा OBC बड़ जो All India Label पे है, चगन बुझबल जी है ये All India Label पे उनाइटेड हो रहे हैं और इसलिए हो रहे हैं कि एडली सेंसेस तो कराया जाए क्योंकि अभी हम 1931 के बाद में कास सेंसेस को लेके काफी बार बात चीत हुई, पिछले बार भी जो सेंसेस हुगा, वो कास सेंसेस किया है नोंने, मगर उसका डाटा पब्लिस नहीं किया, तो हम लोगों का यहां पे ये मुद्दा है कि कास सेंसेस कराया जाए एक और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिस तरीके से राहुल गांदी को दो साल की सजा हुई, राहुल गांदी ने जिस तरीके से मोधी और मोधी सन्यम को चोर बोला, उसको लेके बीजेपी एक मोहिम बना रही है, बीजेपी ये कह रहे है कि ये OBC का अपमान है, तो हम मांगेंगे कि मोधी सरनेम गुजरात में OBC कम्यूटी में आता ही नहीं है, एक बड़े मज़े की बात है कि सेंटर लिस्ट और स्टेड लिस्ट दोनों भी लिस्टों में मोधी आता ही नहीं OBC कम्यूटी में, पर ये प्रचारत किया जा रहा है कि OBC कम्यूटी को चोर बोल हम से दूसरा एक legal notice भी हम लोग देने जा रहे हैं जे पी नड़ा सापको और उसमें मांग करेंगे कि जिस तरीके से OBC को चोर बाली बात वो कह रहा है रहा है राहूल गांदी के नाम पर यह भी डिफिमेटरी की उसमें आता है तो इस तरीके का प्रचार इन लोगों को बंद करना चाहिए नहीं तो हम लोग को legal action लेंगे बात राहत की नहीं है बात यहां है OBC को जिस तरीके से राहूल गांदी के नाम पर पर प्रचारित किया जा रहा है यह डिफिमेटरी है यह बड़ा important issue है जिस तरीके से वो बात कह रहे हैं कि मोदी म OBC मंदब चोर इस तरीके के define करके पूरे की आदी के आदी भारत देश की आबादी नहीं बिलकुल मैं यह कहता हूँ राहूल गांदी का नाम लेके जिस तरीके से OBC Community को चोर बोला जा रहा है यह डिफिमेटरी है यह और इसके खिलाब में हम लोग कानूनी करवाई करेंग जैसे तैसे कांग्रेस में कमला सरकार ने से 27 किया और उसके बाद जैसी सरकार चेन जो गई तो फिर उन्होंने रोग दिया और आज भी उस पर प्रॉपरली प्रॉपर भी नहीं कर रही गोव्मेंट तो इस कारण से 27 परसेंट जो रिजर्बेशन मिलना चाहिए था वो नह तरीके से इंप्लीमेंट किया गया है यह बड़ा दुखजनक है कि आज मद्विदे सरकार में ही डाटा सम्मिट किया है कोट में और उसमें कहा है कि दस दस परसेंट लोग काम कर रहे हैं दस लेके 13 परसेंट तक 24 में क्या पूरा विपक्ष और पूरे OBC कम्यूटी हमें लगता है कि जिस तरीके से OBC कम्यूटी पर जो अत्याचार हो रहे हैं बो एक तरीके से लाममन्द हो रहे हैं और यह आज उसी की एक पढ़निती है उसी को आज एक चर्टा देख रहे हैं आप देखेंगे इस्टैलेंस आप भी जुड़े हुए हैं आपका तेजश भी यादव जुड़े हैं जारकन के सीएम हेमन सुरेन जी भी जुड़े हुए हैं अखले से आदव जी भी आये हुए हैं तमाम सांसद आये हुए हैं और OBC बहुत बड़ा तपका जो इंटलेक्टिल बर्ग हैं पॉलिटिकली एक्टिव हैं उसाब यहां पे खट्टा हैं देखें यह बात सही है कि भारतियंता पाइटी और पहले भी पूर पाइटिया भी रही उन्होंने मद्द प्रदेश के पिछड़े बर के साथ दोखा किया गया और लगातार जी पिछड़े बर का जो मुकमंतरी अपने आपको बोलने वाले लो बोलते हैं मुकमंतरी सिवरासिंग चोवान आज आज 19 सालोंने जा रहे हैं पिछड़े बर की इस्तेदारी नहीं है चाहे स्वास्तवाग की बात हो चाहे कार्परेक्शन की बात हो तमाम सारी जगा पर चाहे हाई कोट की बात हो वहाँ पर पूर रूप से खतम कर दिया गया इसके लिए लगातार ओविसी महासवा के तमाम जो हमारे संगठन है वह भी लगातार उस लड़ाई को लड़ा है सब्सक्राइब और इसके लिए हम लोग पूर रूप से एक जूट होकर इस पार जो वहाँ पे मत्वदेश का चुनाव द पूर रूप से करेंगे देखिए इस देश में और मद्वदेश में आदेश से ज्यादा आबादी हमारी है हर दूसरा आदमी ओबी सी है लेकिन जब हम लोग अपने लोगों को जागरत करने लगे हैं लगातार लोगों को बता रहे हैं कि तुमारा दुसमन कौन है तुमार को खतम करने में लगे हैं तो लगातार लोगों में जागरती आ रही है देखिए एक बात समझ में जिसे अभी हमारे बरुन सर ने बोला था कि जिस परकार से भारतियंता पाइडियारस यह सोच रही है कि OBC को एक ढूलक की तरह इदर से बजाद हो जाए रहा है यह पूरी तर सिंगी पूर में गिरह मंतरी थे उन्होंने 2018 में बोला था कि हमारी सरकार आएगी हम कास सेंस कराएंगे लेकिन मुखर गए इसका बदला हम 2024 में लेंगे क्योंकि जिस परकार से जिस परकार से एक जूटा जो अभी पूरे देश के अंदर जो आज की तारिक में जो बदनाम करने का और एक जो गाली के नाम पर जो बोल रहे हैं कि वो भी सी को चोर बोला देखिए अगर वो चोर जो अगर बोल रहे हैं मुक मंतरी प्रदान मंतरी को चोर बोला प्रदान मंतरी अगर पिछड़े बरके होते तो मंडल कमीशन की बात करते हैं जा कास सेंसस की बात करते दलित पिछलों की बात करते हैं आए दुनांक तक केबल मंदिर मच्ठों की बात करते हैं सामप्रधाक्ता की बात करते हैं और जो अडानी जो गुरूपे मूधी ललित मूधी है उनकी गूधी में बेटकर इस देश के सब को लोट कर जा रहे हैं पूरी रूप से पिछले दलितों का इस्साख आ रहे हैं ऐसे प्रधान मंत्री का OBC महासभा OBC के तमाम संगटन हम इसके खलाब जाएंगे और सर ने जो बोला है हम पूर रूप से OBC महासभा के लोग और JP डड़ा को हम लीगल लोटेश दे रहे हैं और उनको बताना चाहते ह हैं कि आप प्रमारत कीजिए कि मुदी जी OBC के हैं OBC की सेंटल जो OBC नाम का जो बुला है कि OBC मुदी जाती OBC की है कहीं भी देख लीजिए हमारी पिछले वर का जो पिछले बारायो की जो सूची है जो OBC की सूची है सेंटल की उसमें मोधी कोई कोई जाती नहीं है वाँ पे और गुजरात में हमने देखा वाँ भी कोई जाती नहीं है इसके लिए हम सूट फाइल करेंगे और जो अपमान किया है यह पिछड़े बर को जो आपने ढोलक की और डमरू की तरह बजाने का काम किया है उसका बदला हम 2024 में लेंगे और इसके लिए चाहे हमको कुछ भी करना पड़े